नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों अद्रक महस मसाला ही नहीं है बलकि ये सिहत के लिए भी किसी वर्दान से कम नहीं है अद्रक में आईरन, कैल्शियम, आयोडीन, क्लोरीन वह विटमिन सहिद कई पोशक तत्व मौजूद होते हैं साथ ही अद्रक एक शक्ति शाली अंटी वाइरल भी है ये पाचन तंत्र को मस्बूत बनाता है अद्रक को ताजा और सूखा दोनों प्रकार से प्रयोग किया जा सकता है चलिए आज के इस पैकेट में आपको अद्रक के गुड़ों के बारे में ही बताते हैं अद्रक को हमेशा से खांसी की बहतरीन दवा माना जाता है खांसी आने पर अद्रक के छोटे टुकडे को बराबर मात्रा में शहत के साथ गरम करके दिन में दो बार सेवन करें इससे खांसी आना बंध हो जाएगी और गले की खराज भी समाप्त होगी अद्रक का नियमित सेवन करने से भूक ना लगने की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है अगर आपको भूक कम लगती है तो अद्रक को बारी काट कर थोड़ा सा नमक लगा कर दिन में एक बार लगातार आठ दिन तक खाईए इससे पेट साफ होगा और ज्यादा भूक लगेगी पेट की समस्याओं के लिए अद्रक बहुत ही फायदे मंद होती है ये अपच और पाचन में सुधार करने में मदद करती है अद्रक को अजवाइन, सेंधा नमक वर नीमभू का रस मिला कर खाने से पाचन क्रिया ठीक रहती है इससे पेट में ग्यास नहीं बनती, खटी मीठी डका आराना भी बंद हो जाती है साथ ही इस उपाय से कब्स की समस्याओं से भी निजात मिलती है अद्रक के सेवन से तवचा आकर्षित और चमकदार बनती है अगर आप भी अपनी तवचा को आकर्षित बनाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट, एक ग्लास गुनगुने पानी के साथ अद्रक का एक टुकड़ा जरूर खाएं इससे ना केवल आपकी तवचा में निखार आएगा, बलकि आप लंबे समय तक जमा दिखेंगी सर्दी और जुखाम होने पर अद्रक का सेवन आपको आराम पहुंचाता है सर्दी होने पर अद्रक की चाई पीने से फाइदा होता है इसके अलावा अद्रक के रस को शहर में मिलाकर गरम करके पीने से तेजी से लाब मिलता है अद्रक का प्रयोग हमारे कोलिस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है इससे बलड सर्कुलेशन ठीक रहता है और इसके इस्तमाल से खून में कलॉट नहीं बनते साथ ही इसमें अंटिफंगल और कैंसर प्रतिरोधी होने के गुण भी पाय जाते हैं अद्रक को दवा के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है अद्रक का सेवन करने से गठिया, आर्थराइटिस, साइटिका, गर्दन और रीड की हड्डियों के रोग के इलाज में इस्तमाल किया जा सकता है अद्रक महिलाव में मासिक धल्म की अन्यमित्ता को दूर करने में भी मददगार साबित होती है अद्रक को एक प्राकृतिक दर्द निवारक भी कहा जाता है अद्रक में दर्द मिटाने के प्राकृतिक गुण होते हैं ये बिना किसी दुष्प्रभाव के दर्द निवारक दवा की तरह काम करता है ताजे अद्रक को पीस कर इसमें थोड़ा सा कपूर मिला कर लेप करने से अगर सूजन और दर्द वाले अंगों पर लगाये जाए तो दर्द और सूजन कम हो जाती है तो दोस्तों अद्रक के इतने सारे फाइदे जानने के बाद हमें यकीन है कि हमारे बताये हुए निसके आपके बहुत काम आएंगे सब्सक्राइब करें इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू फॉर लेटिस्ट हेल्थ टिप्स विडियोस अगर आपको हमारे विडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेर जरूर करें